तो जिस चीज़ का इंतज़ार आप लोग बहुत टाइम से कर रहे थे, यूपी के जितने भी एस्पायरेंट्स हैं तैयारी कर रहे थे, तो सभी को शुभकामनाएँ कि अब उत्तर प्रदेश की भी जो टीजीटी और पीजीटी की वैकेंसी है वो आ चुकी है। और आप लोगों ने पहले ही देख लिया होगा क्योंकि आज आज ये जो न्यूज़ है बहुत तेज़ी से सभी ग्रुप्स में जा चुकी है। हम थोड़ा सा इसमें डिस्कशन करेंगे और जो इम्पोर्टेंट जो अनाउंसमेंट है वो ये है कि अगर आप इंग्लिश सब्जेक्ट से कर रहे हैं तैयारी और आप लोग अभी तक मेरे चैनल से जुड़े हैं और UP TGT PGT का कोर्स लेना चाहते हैं तो आप 7409287156 पर आप लोग मैसेज कर सकते हैं अगर आप मेरे साथ तैयारी करना चाहते हैं तो। तो चलिए इसमें डिस्कशन करते हैं, थोड़ा सा देखते हैं। इसकी जो ऑनलाइन की स्टार्टिंग डेट है वो है 29/10/2020। जो आवेदन शुल्क जमा करने की प्रारंभिक तिथि है वो है आपकी वही जहां आपका स्टार्टिंग जो पंजीकरण का है वही है। ऑनलाइन आवेदन की जो अंतिम तिथि है वो है 27/11/2020। एंड अगर हम ये देखें कि आवेदन शुल्क जमा करने की जो अंतिम तिथि है वो है आपकी 27/11/2020। अगेन अगर हम ऑनलाइन, ऑनलाइन आवेदन जो भाग 2 है उसको सबमिट करने की जो अंतिम तिथि है, तो आपको जो ऑनलाइन आवेदन करना है वो भाग 1 और भाग 2, दो पार्ट में आप लोगों को ये करना है। इसमें जो महत्वपूर्ण निर्देश में है तो जैसा मैं हमेशा कहता हूँ कि जो आवेदन की कॉपी है उसे आप लोग खुद से स्टडी कीजिए, बहुत अच्छे से आ, उसे स्टडी कीजिए, अपने पास सेफ रखिए, हो सके तो प्रिंट आउट करके पढ़िए, क्योंकि उससे क्या होता है कि ज़्यादा कन्फ्यूजन नहीं रह पाता है और सारी बातें क्लियर हो जाती है। तो UPSESSB.org ये आपकी वेबसाइट है, यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखते हैं कि कितनी पोस्ट हैं और इसका जो फीस स्ट्रक्चर है वो क्या है। सबसे बड़ी बात जो है इस एग्ज़ाम में, अगर आप उत्तराखंड की तैयारी करें तो आप लोगों को पता होगा कि माइनस मार्किंग है, लेकिन यहाँ पर लिखित परीक्षा में ऋणात्मक अंकन नहीं है, मीन्स नेगेटिव मार्किंग आप लोगों के लिए नहीं है। तो ये काफ़ी अच्छा एक पॉइंट है यहाँ पर। अब देखते हैं कि जो ऑनलाइन आवेदन है उसे आपको 3 चरणों में करना है। तो सबसे पहले आप देख लीजिए कैंडिडेट का आपका रजिस्ट्रेशन होगा और फिर आपका फीस का भुगतान होगा और फिर आपको फॉर्म सबमिशन करना है। तो प्रथम जो चरण है कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन है, उसमें आप लोग अपनी जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है उसमें आप देख सकते हैं कि जो व्यक्तिगत सूचनाएं हैं, आपकी पर्सनल डिटेल्स हैं, वो सारी चीज़ें आप लोगों को उसमें भरनी है। जैसे आप उसे भरना शुरू करेंगे तो वन बाय वन आप लोगों को उसे फिल करना है।
जब फर्स्ट आपका फॉर्म सबमिट करना होगा तो उसमें आप लोगों को ध्यान देना है कि वहाँ पे दो चीज़ें हैं लास्ट में। पहला आपको मिलेगा कि वैलिडेट एंड प्रीव्यू और फिर उसके बाद सबमिट एप्लीकेशन आपको करना है। उसके बाद आता है द्वितीय चरण, जहाँ पे आपको शुल्क का भुगतान करना है। शुल्क के बारे में एक बार देख लेते हैं। जो ये अनारक्षित है जनरल के लिए जो है वो आवेदन शुल्क सात सौ रुपये है। ऑनलाइन प्रक्रिया शुल्क आपका जो टोटल, हम टोटल देख लेते हैं सेवन फिफ्टी है। जो ई डब्ल्यू एस हैं उनका फोर फिफ्टी और ओ बी सी का का सेवन फिफ्टी अगेन। अनुसूचित जो एस टी है वो आपका एस सी जो है वो फोर फिफ्टी, एस टी जो है वो आपके टू फिफ्टी। तो यहाँ तक आप लोग देख सकते हैं कि फ़ीस का स्ट्रक्चर ये है। तृतीय चरण में आप लोग देखेंगे कि फॉर्म का सबमिशन होना है। इसमें कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि अभ्यर्थी का जो फ़ोटो है वो आपका रंगीन फ़ोटोग्राफ मांगा हुआ है और 3.5 सेंटीमीटर चौड़ा और 4.5 सेंटीमीटर लंबा आप लोगों को ये जो फोटोग्राफ है वो डालना है। उसमें हस्ताक्षर का 3.5 एंड फोर वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है और ये आपको जेपीजी फॉर्मेट में कन्वर्ट करके डालना है। अगर आप लोगों को नहीं पता कि ये फॉर्मेट कैसे चेंज होते हैं तो अगर आप कंप्यूटर में जाएंगे, वैसे आप लोगों का आजकल बहुत सारे ऐप जो हैं वो मिल जाते हैं सेलफोन में, लेकिन अगर आप कंप्यूटर से कर रहे हैं तो आप पेंट से ये सारे काम कर सकते हैं। यहाँ पे जो स्कैन किए हुए है इमेज है उनकी साइज़ 5 के बी टू 30 के बी के बीच में होनी चाहिए। बहुत कम दी हुई है 5 के बी टू 30 के बी, तो ये आप पेंट से कर सकते हैं या बहुत सारे ऐप आप लोगों को आ, मिल जाते हैं। आ, इसमें जो लिखित परीक्षा है उसका फॉर्मेट थोड़ा सा अलग है ना, तो आप लोग इसे देख लीजिए कि जो टोटल होगा, एक लिखित परीक्षा होगी, एक ही होगी और 500 अंकों की होगी। 125 आपके पास क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक जो प्रश्न है वो 4 अंक का होगा और सभी प्रश्न आपके अनिवार्य होंगे। अगर हम तदर्थ शिक्षकों की बात करें, तदर्थ शिक्षकों के लिए 465 अंक की ही होगी और जो प्रत्येक अंक होगा वो 3.72 का होगा। और अगर हम समयावधि की बात करें तो ये 2 घंटे की आ, होगा, ये जो पेपर होगा वो 2 घंटे का होगा। तदर्थ शिक्षकों के बारे में आप लोग डिटेल से यहाँ पर पढ़ सकते हैं। मेरिट लिस्ट जो है, मेरिट लिस्ट या रिजल्ट की बात करें तो यहाँ पर भी काफ़ी डिटेल से उन्होंने दिया है। लिखित परीक्षा के आधार पर अभ्यर्थियों द्वारा प्राप्त अंकों और तथा तदर्थ शिक्षकों द्वारा प्राप्त अंकों, लिखित परीक्षा का प्राप्तांक सेवा आधारित अधिभार अंक के आधार पर प्रशिक्षित जो टीजीटी का होगा वो चयन हेतु समेकित पैनल जो उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड नियमावली है, रिक्तियों की संख्या से अधिक की सूची के किंतु 25% से अनधिक तैयार की जाएगी। मीन्स 25% लोगों की सूची आ, उससे जितना, जितने सिलेक्शन होंगे उसके अकॉर्डिंग लिए जाएंगे। तो जैसा मैं हर एग्ज़ाम में बोलता हूँ कि बाकी चीज़ों पे फोकस करने के बजाय आप सिर्फ तैयारी पे फोकस कीजिए। आप अगर अच्छा गेन करते हैं, अच्छे मार्क्स गेन करते हैं टीजीटी या पीजीटी में, तो श्योर है कि आपकी, आपका नाम लिस्ट में ज़रूर होगा। तो आप लोगों को बाकी चीज़ें फोकस करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप सिलेबस फोकस कीजिए, उस पर जुट जाइए, अपना फॉर्म अच्छे से भरिए और ज़रूर आपको सक्सेस मिलेगी। नंबर ऑफ़ वैकेंसी के बारे में देखते हैं कि जो नंबर ऑफ़ वैकेंसी है वो आ, कितनी है और आ, उनकी डिटेल एक बार देख लेते हैं। तो चलिए हम सीधे इंग्लिश पे चलते हैं। तो इंग्लिश में बहुत ही अच्छा मीन्स आप देख सकते हैं कि नंबर है काफ़ी, सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो है वो आपकी हिंदी के बाद, हिंदी के बाद सीधे हिंदी और गृह विज्ञान, सॉरी गणित के बाद आपकी इंग्लिश में ही देखने को मिल रही है। पंद्रह सौ सत्तासी वैकेंसी बहुत अच्छा है और आप लोग इस पर कंप्लीट कीजिए। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फिर से तैयारी। Bye bye, take care, see you in next video.